ओम नमः शिवाय। Namaskar Doston, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Vrat Tyohar Totke। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma। दोस्तों, इस बार के सावन मास में कई पवित्र संयोग बने हैं। बहुत ही मंगलकारी रहा है इस बार का शिव जी का प्रिय मास सावन। सावन की शुरुआत सोमवार से, समापन भी सोमवार को, अमावस्या की तिथि भी सोमवार को और अब पूर्णिमा भी सोमवार को ही है। इसे ही कहते हैं दोस्तों अद्भुत संयोग। दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगी sawan purnima जो कि सोमवार को पड़ रहा है, इसीलिए इस बार की पूर्णिमा को हम somvati purnima कहेंगे। बहुत ही मंगलकारी है somvati purnima के दिन जो व्रती purnima vrat रखते हैं वो किस प्रकार से पूर्णिमा का व्रत रखेंगे। चंद्रमा का दिन होता है पूर्णिमा की तिथि और चंद्रमा मन का कारक है, तो हमें इस दिन और क्या करना चाहिए। maa laxmi को भी अति प्रिय है पूर्णिमा तिथि, तो maa laxmi को प्रसन्न करने के लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए इस सोमवती अमावस्या, ये तमाम जानकारियां मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आई हूं, तो वीडियो अंत तक देखकर जरूर पूरा लाभ उठाएं। वीडियो पसंद आए तो परिवार दोस्तों तक जरूर शेयर करें और ऐसे ही अन्य वीडियोस के लिए मेरे चैनल Vrat Tyohar Totke को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन जरूर दबाएं ताकि मेरे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। सोमवती अमावस्या जिसकी इस वीडियो में मैं बात कर रही हूं, बहुत ही पवित्र दिन होता है। माना जाता है कि अगर सोमवती अमावस्या के दिन आप पवित्र नदियों में स्नान करें, बहुत ही ज्यादा पुण्य फल प्राप्त होता है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि सोमवती अमावस्या के दिन हम पवित्र नदी में स्नान करें। लेकिन क्योंकि दोस्तों हमें और आप सभी को पता है कि इन दिनों का जो वक्त है, जो दौर है, वो ठीक नहीं है, हम बाहर नहीं जा सकते स्नान करने के लिए नदी में, तो आप घर पर भी स्नान कर सकते हैं पवित्रता के साथ में। अगर घर पर आपके गंगा जल मौजूद है तो कुछ बूंदे गंगा जल की आप जरूर अपने स्नान करने के पानी में मिला लें और ऐसा माने कि आप किसी पवित्र नदी में स्नान कर रहे हैं। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि श्रद्धा और विश्वास में सब कुछ है, तो अगर आपको विश्वास है और श्रद्धा है तो बिल्कुल ही सब कुछ मंगलकारी ही होगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि सोमवती अमावस्या के दिन, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि चंद्रमा की तिथि है, तो हमें पूजा आराधना इस दिन करनी होती है चंद्रमा की, maa laxmi की, भगवान भोलेनाथ शिव शंकर की।
somvati purnima, जैसे मैंने बताया दोस्तों, पूर्णिमा की तिथि चंद्रमा की तिथि होती है। भगवान भोलेनाथ के सिर पर चंद्रमा शोभित हैं और इस दिन अगर हम पूजा करते हैं भगवान शिव शंकर भोलेनाथ का और साथ ही चंद्रदेव का, बहुत ही ज्यादा मंगलकारी होता है। इस दिन आप भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना में रहें, कोशिश करें सफेद वस्त्र पहनने की। चंद्रमा का भी रंग सफेद वस्त्र होता है और शिव को भी सफेद प्रिय है, तो कोशिश करें सफेद वस्त्र पहने। आप इस दिन जरूर शिव भगवान का दूध से अभिषेक करें। आप सुबह की पूजा में भगवान भोलेनाथ को खीर का भोग लगा सकते हैं या जो भी भोग लगाएं, कोशिश करें भोग सफेद रहे, बहुत ही शुभ होता है। पूर्णिमा की तिथि को भगवान भोलेनाथ को सफेद चीजों का भोग लगाना। पूर्णिमा की तिथि के दिन भगवान भोलेनाथ का जल और दूध से अभिषेक करें। पूर्णिमा की तिथि बहुत ही प्रिय होती है माता लक्ष्मी को, तो somvati purnima के दिन maa laxmi की आराधना भी बहुत ही ज्यादा मंगलकारी है। maa laxmi आपके जीवन में हर तरीके से जो भी कष्ट है धन संबंधी, उन कष्टों को दूर करेंगी अगर सोमवती अमावस्या के दिन maa laxmi की आप आराधना करते हैं। तो चंद्रमा की आराधना करनी है, शिव शंकर भोलेनाथ की आराधना करनी है, माता लक्ष्मी की आराधना करनी है और आपको सत्यनारायण स्वामी की अगर कथा आप कहवा सकते हैं घर पे तो ऐसा करें, बहुत ज़्यादा ये भी पुण्य फलदायी होता है। पूर्णिमा की तिथि को सत्यनारायण स्वामी की कथा घर पे करनी चाहिए। आप सत्यनारायण स्वामी की कथा नहीं कर पा रहे हैं तो आप भगवान विष्णु की आराधना पूर्णिमा की तिथि को करें, बहुत ही शुभ फलदायी होता है ये। तो इन भगवानों की पूजा आराधना का दिन होता है। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया कि पूर्णिमा की तिथि maa laxmi को बहुत ही प्रिय है, तो इस दिन अगर किसी भी तरह की आर्थिक तंगी है आपके जीवन में तो आप maa laxmi की आराधना जरूर करें। somvati purnima के दिन आपको क्या कुछ उपाय करने हैं अब मैं वो बताती हूँ। somvati purnima के दिन आपको माता लक्ष्मी की आराधना करनी है। आपको maa laxmi को जो माना जाता है कि somvati purnima के दिन पीपल के वृक्ष में विराजमान होती हैं, वहां उनका आगमन होता है, तो आप सुबह उठकर पीपल के पेड़ के सामने कुछ मीठा चढ़ाकर जल अर्पित करें। आप जल में शक्कर भी डालकर अर्पित कर सकते हैं। maa laxmi का आह्वान कर और आपके जीवन की जो परेशानियां हैं वो कह सकते हैं उनसे कि माँ उनको हर ले, आपके तमाम संकटों को दूर करे। सफल दाम्पत्य जीवन के लिए भी somvati purnima के दिन आपको उपाय करने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि somvati purnima के दिन अगर पति और पत्नी दोनों मिलकर अगर साथ करते हैं इस उपाय को तो बहुत फायदा है। आपको सफल दाम्पत्य जीवन के लिए चंद्रमा को दूध का अर्घ देना चाहिए somvati purnima के दिन। बहुत अच्छा माना जाता है दूध का अर्घ देना। साथ कर सकते हैं ये और अच्छा है, और अगर अकेले अकेले अलग अलग भी कर रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसा जरूर करें। एक अन्य उपाय में जिस भी व्यक्ति के जीवन में धन संबंधी समस्याएं हैं, धन संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, दोस्तों धन एक ऐसी चीज़ है जो सभी को चाहिए और समस्याएं अगर हमारे पास कम भी है तो भी है और ज़्यादा भी है तो भी है। अगर somvati purnima के दिन चंद्रोदय के समय आप चंद्रमा को कच्चे दूध में चीनी और चावल मिलाकर अर्पण करते हैं, अर्घ देते हैं, तो धन संबंधी तमाम समस्याओं का खात्मा होता है। आपको अर्घ देते समय ओम ऐं क्लीं सोमाय नमः मंत्र का जप करना है। ये मंत्र जप करते हुए आपको अर्घ देना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इससे धीरे-धीरे आर्थिक समस्याएं जो आपके जीवन की है वो खत्म हो जाती है। एक अन्य उपाय मैं आपको बताऊं, माता लक्ष्मी का उपाय है, बहुत ही अद्भुत उपाय है ये और आपको ये करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन आपको maa laxmi की कोई भी मूर्ति फोटो आपके घर पर हो, उन पर 11 कौड़ियों का ये उपाय है, 11 कौड़ियां चढ़ाकर उन पर आपको हल्दी से तिलक करना है। अगले दिन सुबह इन कौड़ियों को आप एक लाल कपड़े में बांध दें और अपनी तिजोरी में, जहां आप पैसे रखते हैं, अलमीरा में, जिस जगह पर भी आप रखते हैं, वहां इसको सुरक्षित रख दें। इस उपाय से घर में धन की कोई कमी कभी नहीं होती है। आपको ये हर पूर्णिमा के दिन करना है। आपको अगले पूर्णिमा को क्या करना है, फिर उस तिजोरी से जहां पैसे आप रखती हैं वहां से उन कौड़ियों को निकालना है, उनको साफ करना है, माता लक्ष्मी की पूजा करनी है और उन पर एक बार फिर से आपको हल्दी का तिलक लगाना है। फिर से उसे लाल कपड़े में बांध करके आपको रख देना है। ये आप हर पूर्णिमा को कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है ऐसी तिजोरी पर maa laxmi की कृपा सदैव बनी रहती है, तो इस उपाय को आप जरूर करें। पूर्णिमा की तिथि के दिन, जैसा मैंने बताया, चंद्रमा के साथ maa laxmi को अति प्रिय है ये दिन, तो पूर्णिमा के दिन मंदिर में जाकर माता लक्ष्मी को आप सुगंधित अगरबत्तियों का अर्पण करें, उन्हें इत्र चढ़ाएं। इससे ऐसा माना जाता है कि धन संबंधी सुख समृद्धि और ऐश्वर्य की जो आपकी चाहत है वो ऐश्वर्य की देवी maa laxmi के कृपा से आपके घर में ऐश्वर्य का स्थायी रूप से वास हो जाता है। आप ऐसी प्रार्थना माँ से करें कि माता आपके घर में स्थायी रूप से निवास करें और आपके जीवन में धन संबंधी कोई समस्या ना आए।
दोस्तों एक उपाय और मैं आपको बता दूं, आपको घर में ये उपाय कर सकते हैं बड़ी आसानी से। घर में आपने जहां पर भी पूजा स्थल बना रखा है, मंदिर बना रखा है, वहां पर आपको somvati purnima के दिन, जो कि 3 अगस्त को आ रही है, बहुत जल्द में है, आप ये उपाय जरूर कर लें। धन लाभ के लिए एक श्री यंत्र, अगर आप व्यापारी हैं, व्यापार की जगह आपकी दुकान है, कोई ऐसा आपका बिजनेस है जहां पर आप चाहते हैं धन वृद्धि, तो वहां पर व्यापार वृद्धि यंत्र भी आता है, कुबेर यंत्र आता है, इसकी स्थापना आप करें। सोमवती अमावस्या के दिन आपको इसकी स्थापना करनी है और कैसे करनी है आपको मैं बता दूं। आपको साबुत अक्षत लेने हैं। अक्षत ऐसे जो कि चावल जो बिल्कुल अखंडित हो, बिल्कुल टूटे फूटे ना हो, और एकदम साबुत अक्षतों के ऊपर आपको इनको श्री यंत्र को या व्यापार वृद्धि यंत्र आप स्थापित करना चाह रहे हैं, या कुबेर यंत्र भी आप स्थापित कर सकते हैं, या फिर एकाक्षी नारियल जो माता का बहुत प्रिय होता है उसकी स्थापना आप करें, बहुत ही ज़्यादा शुभता लाता है। और माना जाता है कि ऐसे तिजोरी में, ऐसे निवास स्थल पे जहाँ पे श्री यंत्र या जैसे बिजनेस प्लेस पे जहाँ पे व्यापार वृद्धि यंत्र, कुबेर यंत्र है, एकाक्षी नारियल की अगर आप स्थापना कर रहे हैं तो बहुत शुभता रहती है और धन की कभी कोई कमी नहीं रहती। एक अन्य उपाय मैं आपको बता दूं, आप घर पे इस उपाय को कर सकते हैं, घर के मंदिर में पूजा स्थल पर अगर संभव हो तो एक दक्षिणावर्ती शंख आप पूजा स्थल पर जरूर रखें। पूर्णिमा की तिथि के दिन आप इसमें जरूर दूध रखकर भगवान विष्णु को इससे अभिषेक करें। बहुत ज्यादा कृपा होती है भगवान विष्णु की। तो दक्षिणावर्ती शंख को रखना घर में और खास तौर पर पूर्णिमा की तिथि को उसको पूजन करना बहुत ही शुभता लाता है। पूर्णिमा की तिथि चंद्रमा की तिथि मन का कारक है और ऐसा माना जाता है कि चंद्रमा शीतलता प्रदान करता है। तो पूर्णिमा की तिथि को ऐसा माना जाता है कि चंद्रमा को आप लगातार कम से कम 15 से 20 मिनट तक देखिए। इसे करने से आपके नेत्रों की ज्योति तेज होती है। ऐसे बच्चों को दोस्तों खास तौर पे करवाना चाहिए जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। आजकल बहुत कम उम्र में बच्चों की आंखों पे चश्मा लग जाता है, उनकी रोशनी कम हो जाती है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, परेशानियां हैं, सब्जियां नहीं खाते बच्चे। तो ऐसे में आपको पूर्णिमा की तिथि के दिन ये उपाय करना चाहिए। इससे बच्चों की और आप खुद भी करें, नेत्रों की ज्योति तेज होती है। एक अन्य उपाय मैं बता दूं, पूर्णिमा के दिन चंद्रमा की रोशनी हमारे शरीर के लिए बहुत लाभदायक है। मन को सुकून प्रदान होती है अगर हम पूर्णिमा की तिथि में चंद्र की रोशनी में स्नान करें। अगर पूर्णिमा की तिथि के दिन चंद्रमा का प्रकाश गर्भवती महिला पर पड़े तो बच्चा जो गर्भस्थ शिशु होता है वो बहुत स्वस्थ होता है। ये उपाय गर्भवती महिलाओं के लिए है, जरूर वो करें इस उपाय को कि पूर्णिमा के दिन चांद जब पूरे अपने शबाब पर हो, पूर्णिमा की तिथि हो, तो गर्भस्थ शिशु की स्वास्थ्य के लिए गर्भवती स्त्रियों को कुछ देर तक 10-15 मिनट चाहें तो वो चंद्रमा की रोशनी में रहें, बहुत ही अच्छा इसे माना गया है। तो ये उपाय जो मैंने बताए हैं आपको somvati purnima के जो उपाय हैं बहुत ज़्यादा लाभकारी, मंगलकारी, ख़ास तौर पे जैसा मैंने पहले भी बताया कि इस दिन हम भगवान Chandradev की पूजा करते हैं, भगवान भोलेनाथ की पूजा करते हैं, maa laxmi को अति प्रिय है ये दिन और भगवान विष्णु को भी बहुत प्रिय है। तो इस दिन आप इन तमाम देवी देवताओं की पूजन अर्चन में रहें और भगवान को ज़रूर सफ़ेद चीज़ों का अर्पण करें। आप पूर्णिमा की तिथि के दिन जो दान पुण्य करना चाहते हैं उसमें भी सफ़ेद चीज़ों का ही दान करें, ये बहुत ही शुभता लाता है आपके जीवन में। तो दोस्तों कई उपाय मैंने आपको बताए हैं, कई ऐसे छोटे सरल उपाय हैं जिसको आप बड़ी आसानी से अपने घर में कर सकते हैं और इसका पूरा लाभ उठा सकते हैं, क्योंकि इन उपायों को करने से अगर आस्था और विश्वास के साथ करते हैं, मेरा ये मानना है कि आपके जीवन में ज़रूर खुशहाली, सुख, समृद्धि, सौभाग्य आएगा। विश्वास रखें और उस विश्वास के साथ ज़रूर करें। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करें, आगे दोस्तों परिवार तक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर अगर आप नए आए हैं, वीडियो देखे आपने और आपको पसंद आ रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।